Rose tree दो चार और
दोस्तों, क्या आपको किताबें पढ़ना पसंद है? देखिए, यहाँ पर कुछ किताबें दी हुई हैं जिस पर लिखा है मैथ्स मैजिक। लगता है ये गणित की पुस्तकें हैं। ये तस्वीर ली गई है आपकी एनसीईआरटी की कक्षा तीसरी की पुस्तक गणित का जादू के पाठ नौ से। तो यहाँ इन किताबों के आधार पर एक सवाल पूछा गया है और हमें उसे हल करना है। एक किताब में चौंसठ पन्ने हैं, ऐसी ही आठ किताबों में कितने पन्ने होंगे? A book has 64 pages. What will be the total number of pages in eight such books? तो यहाँ पर टोटल आठ बुक्स जो हैं वो हैं और हर एक किताब में 64 pages हैं। हमें बताना है सारी किताबों में कुल मिलाकर कितने पन्ने होंगे। हमें पता है हमें क्या करना है, जब सारी बुक्स में सेम नंबर है तो हम गुना कर सकते हैं। और हम किसे गुना करेंगे? हम चौंसठ को गुना करेंगे आठ से, क्योंकि आठ किताबें हैं। अब हमें इसे गुना करना है, लेकिन ये इतनी बड़ी संख्या है तो हम क्या कर सकते हैं? अब चौंसठ जो है उसे हम कैसे लिख सकते हैं? इसे हम छः दहाई और चार इकाई के रूप में लिख सकते हैं। तो हम इसे सिक्सटी प्लस फोर लिख देंगे, यानी six tens and four ones, ऐसे हम लिख देंगे। अब ज़रा पता करते हैं कि क्या हमारा उत्तर जो है वो आएगा जब हम चौंसठ को आठ से गुना करेंगे। तो हमने ये टेबल बना दिया और ऊपर की ओर हम चौंसठ को जो हमने बांट कर लिखा था, यानी साठ और चार लिख देंगे और हमें गुना किससे करना है? आठ से। तो आठ हमने यहाँ लिख दिया। अब हम सबसे पहले साठ को आठ से गुना करेंगे, यानी एट मल्टीप्लाई सिक्सटी। जब हम आठ को साठ से गुना करें, यानी साठ जो है वो आठ बार जुड़ रहा है, आठ बार जुड़ने पर क्या उत्तर आएगा? यानी कि छह दहाई जो है वो आठ बार जुड़ रही है। छह और छह बारह, बारह और छह अठारह, अठारह और छह चौबीस, चौबीस और छह तीस, तीस और छह छत्तीस, छत्तीस और छह बयालीस, बयालीस और छह अड़तालीस। तो अड़तालीस दहाई उत्तर आना चाहिए हमारा, यानी कि फोर एटी, अड़तालीस दहाई। तो ये हमारा उत्तर आना चाहिए जब हम आठ को साठ से गुना करेंगे। अब क्योंकि साठ जो है वो चौंसठ से तो कम संख्या है ना, तो हमारा उत्तर डेफिनेटली चार सौ अस्सी से ज़्यादा आएगा, क्योंकि जब हमने साठ को आठ से मल्टीप्लाई करा तो चार सौ अस्सी आ रहा है और हमें पता है कि हमारी एक किताब में साठ से तो ज़्यादा ही पन्ने हैं, तो डेफिनेटली फोर एटी से ज़्यादा आंसर आएगा। अब हम क्या करेंगे, अब हम आठ को चार से गुना कर देंगे। जब हम आठ को चार से गुना करेंगे तो उत्तर आएगा बत्तीस, यानी थर्टी टू। अब हमें पता है हमें उत्तर निकालने के लिए क्या करना है, हम इन दोनों संख्याओं को जोड़ देंगे, यानी चार सौ अस्सी को हम जोड़ देंगे बत्तीस से। तो देखिए यहाँ मैंने लिख लिया चार सौ अस्सी, यह बत्तीस। अब हम इन्हें जोड़ते हैं। सबसे पहले हम इकाई को जोड़ लेते हैं।
शून्य और दो कितने होगा? दो। जब हम दहाई को जोड़ेंगे आठ और तीन को तो क्या उत्तर आएगा? आठ में तीन जुड़ने पर आता है ग्यारह। ग्यारह में है एक दहाई और एक इकाई तो इकाई वाला पार्ट जो है वो यहीं रह जाएगा, यानी एक, और एक जो है वो जुड़ जाएगा हंड्रेड्स में। तो उधर चला गया और चार में एक जुड़ा तो कितना आया? पाँच, यानी पाँच सौ। तो हमारा उत्तर कितना आया है कुल मिला के? पाँच सौ बारह। तो हमारा फाइनल उत्तर है पाँच सौ बारह पन्ने, यानी फाइव हंड्रेड ट्वेल्व pages. तो एट बुक्स में कुल मिलाकर होंगे फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, पाँच सौ बारह pages. तो हमने पता लगाया कितने पन्ने, howmany pages, और कैसे पता लगाया? गुना करके हमने यह पता लगाया। क्या आप भी पता लगा सकते हैं कि आपकी गणित की पुस्तक में कितने पन्ने हैं और ऐसी ही दो पुस्तक में आखिर कितने पन्ने होंगे?